हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है। Chhatrabriti के बारे में अभी पूरे Bihar में और कहिए तो पूरे देश में चर्चा है और Bihar में कुछ विशेष ही चर्चा है, क्योंकि Bihar ने एक अलग हट करके काम किया है, एक वेबसाइट बनाया है और वो pms वेबसाइट है। तो पहले ये NSP पर भी फॉर्म भराता था, तो ये कई सूचना है हमारे सामने, तो इस पर हम लोग चर्चा पहले कर लेते हैं और समझते हैं कि कौन से फॉर्म को कौन भरेगा, ये किसको भरना चाहिए, क्या उसके लिए एलिजिबिलिटी है। तो इस जानकारी के अभाव में लोग सही तरीके से फॉर्म नहीं भर पाते हैं और बाद में उनका सिलेक्शन नहीं होता है, पैसा जो मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता। तो आगे बढ़ने से पहले हम आप सबसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जो भी चैनल पर पहली बार आए हैं, कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि अगला नोटिफिकेशन आपको मिले। तो पहले शुरुआत करते हैं NSP के बारे में। इंटर के पचास हज़ार छात्रों को राष्ट्रीय Chhatrabriti में आवेदन का मौका मिलेगा। ये क्या कहता है? ये कहता है कि हर राज्य, हर एक बोर्ड एक लिस्ट बनाता है अपने टॉपर्स का। टॉपर्स वो जिनको हायर नंबर्स मिलते हैं, तो उसके 20 परसेंट स्टूडेंट को टॉपर माना जाता है और उसका एक लिस्ट जारी करते हैं वो, और यानी एक कोटा होता है सेंट्रल गवर्नमेंट का scholarship पाने के लिए, Chhatrabriti पाने के लिए। तो सबको ये Chhatrabriti नहीं मिलती है। NSP का Chhatrabriti जो है ये सबको नहीं मिलता है, जिसका ज़्यादा नंबर होता है उसी को मिलता है। तो इसके लिए किसको मिलना है ये सरकार डिसाइड करती है और उसका लिस्ट बना देती है पीडीएफ फाइल में, एक्सेल फाइल में, और उसमें जिसका सिलेक्शन हुआ रहता है उनको ही ये Chhatrabriti मिलता है। वही जब NSP पर फॉर्म भरते हैं तो उनको पैसा मिलता है। इसके अलावे भी जिसका लिस्ट में नाम नहीं है वो भी अगर फॉर्म भर देते हैं तो उनको फॉर्म तो भरा जाता है लेकिन पैसा नहीं मिलता है, इसलिए उनको फॉर्म भरने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो देखते हैं, तो बहुत सारे लोगों ने इसको भरने का प्रयास किया तो लेकिन पैसा नहीं मिला। तो B C one, B C two यानी ओ बी सी और एस सी और एस टी यानी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के जो विद्यार्थी हैं वो pms पर भरेंगे अगर सिलेक्शन नहीं हुआ है NSP पर तब। NSP में सिलेक्शन हो गया है तो NSP पर भर दीजिए, और अगर नहीं भरते हैं, सिलेक्शन हो भी गया है और pms में भर देते हैं तो पैसा तो आपको मिलना ही है। कितना मिलेगा ये कुछ खास अमाउंट नहीं बता जा सकता है। NSP पर एक हज़ार महीने मिलते हैं और pms पर कितना मिलेगा ये कंफर्म नहीं बता सकते हैं। तो पहले एक एक करके समझते हैं। Bihar बोर्ड से इंटरमीडिएट 2021 में उत्तीर्ण पचास हज़ार छात्रों को इस बार राष्ट्रीय Chhatrabriti में आवेदन का मौका मिलेगा। Bihar बोर्ड से जो विद्यार्थी पास किए हैं तो लाखों विद्यार्थी पास किए, उसमें से सिर्फ पचास हज़ार विद्यार्थी को ये Chhatrabriti करने के लिए मौका दिया गया है, अप्लाई करने के लिए उनका सिलेक्शन किया गया है।
जिनको मौका मिलेगा इसके लिए Bihar बोर्ड द्वारा Cut off भी जारी कर दिया गया। इसमें इंटरमीडिएट 2021 में उत्तीर्ण 20 परसेंटाइल वाले छात्रों को शामिल किया गया है। 20 परसेंटाइल जिसको नंबर आया है उनको शामिल किया गया है, यानी वो फॉर्म भरेंगे, उनका सिलेक्शन हो गया। Cut off भी है। ज्ञात हो कि हर साल सेंट्रल स्कीम ऑफ scholarship के लिए आवेदन करने की तिथि जारी की जाती है। इसके लिए केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय राष्ट्रीय Chhatrabritti portal यानी NSP कह सकते हैं इसको, है National scholarship portal है, यहाँ पे स्पेलिंग गलती है, खोला जाता है। इसका लिंक हमेशा ओपन नहीं रहता है, कुछ डेट तक ओपन रहता है, उसमें डेट, उस डेट के अंतर्गत आप भर दीजिए तो ठीक है, नहीं तो छूट जाएगा। इस पर जाकर छात्रों को आवेदन करना होता है। वहाँ पर ऑनलाइन आपको करना है, अपने से कर सकते हैं या फिर साइबर कैफ़े से जाके आपको ऑनलाइन करना है। आवेदन करने के लिए हर बोर्ड Cut off जारी करता है, यानी Cut off वो बता देता है कि इस Cut off से ऊपर वाले का ऑनलाइन भराएगा। इसमें शामिल छात्र ही इस portal पर आवेदन कर सकते हैं। जिन जिनका नंबर Cut off से ज़्यादा है वही फॉर्म भरेंगे, अन्यथा आपका आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। आवेदन करने की तिथि जारी की जा चुकी है, आवेदन होने लगा है, इसलिए अभी आवेदन हो रहा है। आप लोगों का अगर सिलेक्शन हुआ है तो आवेदन कर दीजिए। छात्र 30 नवंबर तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। NSP पर ऑनलाइन करने के लिए 30 नवंबर का डेट है, अभी अक्टूबर ही चल रहा है, डेढ़ महीने का समय है। तीनों संकाय के छात्रों के लिए मौका है ये। देश के साथ विदेश में भी चल रही तमाम तरह की Chhatrabritti पाने का मौका छात्रों को मिले, इसके लिए केंद्र सरकार द्वारा यह Chhatrabritti शुरू की गई है। यह Chhatrabritti विज्ञान, वाणिज्य और कला संकाय के भी छात्रों के लिए है, यानी साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स सबके लिए ये है। आवेदन के बाद क्या मिलती है जानकारी? जो छात्र इस Chhatrabritti के लिए आवेदन करते हैं उन्हें आए दिन Chhatrabritti की जानकारी दी जाती है। छात्रों को उनके मोबाइल नंबर या ईमेल पर जानकारी भेजी जाती है, यानी कि आप जब रजिस्ट्रेशन करते हैं तो ईमेल और मोबाइल नंबर आप डालते हैं तो वो एक्टिव होना चाहिए, ताकि आपको जो खबर है वो समय पर मिलेगा उसी पर, और आप उसको चेक करते रहें तो ठीक रहेगा। अब ये कोटिवार Cut off जो पेपर में दिया गया है, ये विज्ञान संकाय, वाणिज्य संकाय, कला संकाय, तो साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स के लिए हो गया। इसमें भी लड़का लड़की के लिए अलग अलग कैटेगरी वाइज ये है। तो इसको आप अगर ऐसे नहीं समझ पा रहे होंगे तो इस चार्ट में से आप देख करके समझ सकते हैं। टेबल पढ़ना थोड़ा आसान होता है। Cut off list for students है, गर्ल स्टूडेंट और बॉयज स्टूडेंट दोनों के लिए है। ये 2021 का है, यानी इस बार जिन्होंने इंटर पास किया है उसके लिए ये लिस्ट है। इसके पहले जो बीस में पास किया हो, उन्नीस में पास किया हो, तो उस समय भी लिस्ट निकला होगा, तो उनमें जि, जिनका सिलेक्शन हुआ होगा उन्होंने फॉर्म भरा होगा, और अगर नहीं भरे हैं तो वो मौका आपके हाथ से चला गया। तो ये देखिए Cut off लिस्ट आप देखिए नीचे से कैटेगरी है जनरल का, ओबीसी का, एससी का, एसटी का, इस चार कैटेगरी में सिलेक्शन होता है। इसमें मेल और फीमेल भी दिया हुआ है, तो मेल और फीमेल का आ, क्या रेशियो है देखेंगे कि 500 का फुल मार्क्स आपका एग्ज़ाम हुआ होगा इंटर में। तो साइंस मेल में देखते हैं तो जनरल का विद्यार्थी है, आप अपने कैटेगरी को देख लीजिएगा। साइंस है और जनरल है तो तीन सौ छिहत्तर से ऊपर नंबर होना चाहिए। साइंस और ओबीसी है तो तीन सौ सैंतीस से ऊपर होना चाहिए। साइंस है और एससी है तो तीन सौ ग्यारह से होना चाहिए। साइंस है और एसटी है तो तीन सौ तीन होना चाहिए। इसी तरह से कोई पूछ दे कि एक लड़का है, मेल में चल जाएंगे, कॉमर्स का है तो कॉमर्स कॉलम में जाएंगे, एससी का है तो एससी रो में जाएंगे तो 304 नंबर दिख रहा है, यानी 304 से कॉमर्स वाले लड़के का एससी का स्टूडेंट हो और ज़्यादा नंबर हो तो वो nsp को भर सकता है। लिस्ट को चेक करने का अवस्था नहीं है, कटऑफ से भी आप देख सकते हैं, जान सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं सर मेरा सिलेक्शन हुआ है कि नहीं, कैसे जानेंगे, कहाँ से क्या करेंगे, तो इस कटऑफ को आप यूज कर सकते हैं। जैसे कि फीमेल में है, इसी तरह से है साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स तीनों का यहाँ पर टेबल दिया गया है। इस टेबल को स्क्रीनशॉट मार करके आप रख लीजिए, इसमें आप देखिए कि किस टेबल में आप आते हैं और आपका नंबर जो है इससे ज़्यादा है कि नहीं। अगर ज़्यादा होगा तो हो जाएगा। आप फॉर्म भरिएगा nsp का, अगले महीने तक भराएगा, इसलिए परेशानी नहीं होनी चाहिए आपको। सेंट्रल सेक्टर स्कीम के तहत यानी css के तहत बेहतर अंक से इंटर उत्तीर्ण स्टूडेंट को मिलेगी scholarship. अभी जो हमने वहाँ पर पढ़ा है वही खबर ये अलग पेपर में दिया गया है। इसमें क्या कहा गया है, वही खबर वही बीस परसेंटाइल वाले आ, central sector scheme for college and university योजना के तहत इसको आ, भरा जाना है फॉर्म को। इसको थोड़ा सा इसमें कुछ अलग है, इसलिए इसको भी हमने सामने रखा है। उच्च शिक्षा हासिल करने में मदद के लिए, यानी पढ़ने के लिए पैसा दिया जाता है, ये नहीं कि पैसा लेकर के आप घर में बैठे हुए हैं एडमिशन नहीं कराए, यानी एडमिशन करा करके ही ये पैसा पा सकते हैं। तो यह पैसा उच्च शिक्षा हासिल करने के लिए मदद के लिए तीन साल तक ये scholarship दी जाती है। आवेदन करने के लिए nsp का portal खोल दिया गया है, तीस नवंबर तक चालू है। scholarship का ये portal क्या है, तो एच टी टी पी एस ये है और scholarship dot G O V dot in, इस पर आप करेंगे या nsp खोलेंगे, दोनों पर आपको मिल जाएगा। आवेदन के लिए छात्रों को इंटर का रोल नंबर और रोल कोड देना होगा। बताया गया कि इंटर पास करने के बाद स्नातक या अन्य किसी पाठ्यक्रम में आपने एडमिशन कराया हो तो ये लाभ ले सकते हैं। अब ये चूँकि बी एन एम यू का है, मधेपुरा का पेपर है, तो इसलिए वहाँ पर कहा गया है कि इक्कीस बाईस सत्र, यानी इस बार जो एडमिशन इंटर में, इंटर के बाद बी ए में कराया होगा, बी एस सी में, बी कॉम में कराया होगा, तो वहाँ कह रहा है कि मैं नामांकन की प्रक्रिया शुरू नहीं होने से यहाँ से छात्र छात्राएँ अभी इसके लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं। ये इस यूनिवर्सिटी की बात है, मधेपुरा यूनिवर्सिटी का।
बी एन एम यू का, कि वहाँ अभी अभी बी ए में एडमिशन नहीं चालू हुआ है, इसलिए वो फॉर्म नहीं भर पाएंगे। लेकिन अपने यहाँ वी के एस यू की बात करें तो यहाँ पर पार्ट वन में एडमिशन हो रहा है, तो जिन्होंने एडमिशन करा लिया है वो फॉर्म भर सकते हैं, क्योंकि उनको रसीद मिल गया है, बोनाफाइड और फी स्ट्रक्चर भी उनको मिल जाएगा। तो ये सब चीज़ आवश्यक है। एडमिशन होने के यानी बी ए या ग्रेजुएशन में कहीं पर एडमिशन कराने के बाद ही आप इस, इस योजना का लाभ ले सकते हैं। तो मधेपुरा तरफ अभी एडमिशन नहीं हो रहा है, इसलिए वहाँ ये फॉर्म अभी नहीं भराएगा। ये वहाँ का खबर है, अलग-अलग यूनिवर्सिटी का बात होगा, अलग-अलग समय कुछ इसका काम होगा। अब है कि बोर्ड की ओर से प्लस टू स्तर की शिक्षा प्रदान करने वाले मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थानों के प्रधान को निर्देश दिया गया है कि इस योजना से संबंधित जानकारी जो है छात्रों को अधिक से अधिक दीजिए, बताइए सबको कि कैसे डीबीटी के माध्यम से लाभुक के खाते में डायरेक्ट पैसा जा-, चला जाता है, यानी विद्यार्थी के अकाउंट में डायरेक्ट पैसा जाता है। उच्च शिक्षा हासिल करने के लिए तीन वर्ष तक ये दी जाती है scholarship. बोर्ड की वेबसाइट पर छात्रों की सूची भी उपलब्ध है कि किनका Cut off कितना है और Cut off से ऊपर जिसका है उसका सिलेक्शन हो गया है। इसके तहत विद्यार्थी को हर महीने एक हज़ार राशि और Post ग्रेजुएशन अगर आपको करना है, B A B S C B com यानी यू जी लेवल का कोई कोर्स कर रहे हैं तो एक हज़ार रुपये महीने मिलेंगे। आप सोच लीजिए तीन साल तक बारह तिया छत्तीस हज़ार मिलेगा, छत्तीस महीने होते हैं। इसी तरह कोई अगर पीजी कर रहा है तो Post ग्रेजुएशन के लिए दो हज़ार रुपये प्रति महीने की राशि आपको दी जाएगी। दो साल का तो कितना हो गया, बारह दुना चौबीस दुना अड़तालीस हज़ार रुपये आपको मिलेगा। इसका लाभ लेने के लिए आवेदक के अभिभावक के सभी स्रोतों से वार्षिक आय आठ लाख से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो अब है ये NSP का लाभ किसको मिलेगा, क्या उसके लिए मिनिमम रिक्वायरमेंट है? तो इनकम के लिए आठ लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। यही चीज़ pms में अलग है, उसके बारे में भी बात करते हैं, उसमें ढाई लाख से नीचे होने चाहिए, लेकिन ये NSP है इस पर आठ लाख से नीचे होने चाहिए। यानी घर में नौकरी पैसा वाला भी है, कोई आपके फादर मदर अगर टीचर हैं और चालीस पचास हज़ार रुपये कमाते हैं तो भी पचास हज़ार भी अगर उनका इनकम है तो साल में छः लाख ही हुआ। तो इसलिए आपका बेटा बेटी अगर कोई है तो वो फॉर्म भर सकता है, यानी नौकरी वाले के बच्चे भी भर सकते हैं इस फॉर्म को। इसी तरह से ये दूसरा Bihar सरकार को जो चल रहा है ये Post metric scholarship, जिसको pms scholarship बोलते हैं, तो इसका ये पेपर में जो आया है कि इकतीस तक ऑनलाइन करने का डेट बढ़ गया है। डेट बहुत पहले ही बढ़ा है, पेपर में आज आया है। पहले तीस तक डेट था, फिर ये पंद्रह तक हुआ, अभी अक्टूबर में इकतीस तक ये डेट दिया गया है। तो ये NSP से अलग है। NSP को कोई भी भर सकता है जिनका सिलेक्शन हुआ है, लेकिन ये pms सब नहीं भर सकता है। इसमें सिलेक्शन होने की बात नहीं है, ये कैटेगरी वाइज है। इसमें ओबीसी के और एससी एसटी के बच्चे फॉर्म भरेंगे, जनरल वाले ये फॉर्म नहीं भर सकेंगे। तो क्या है, थोड़ा इसको भी देख लेते हैं, समझ लेते हैं।
प्रवेशिक प्रवेशिकोत्तर Chhatrabritti योजना, Post metric scholarship का मतलब हुआ कि जो प्रवेश कर लिया है बीए में या एमए में या कहीं एडमिशन आपने ले लिया है पढ़ने के लिए, या इंटर में ही एडमिशन आपने ले लिया है, metric के बाद के जो कोर्सेस होते हैं उसमें अगर आपने एंट्री लिया है, एडमिशन लिया है, तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। यही काम तो NSP में भी था, इंटर के बाद भरने के लिए। प्रवेशकोत्तर योजना के लिए तिथि बढ़ा दी गई है इकतीस अक्टूबर तक। पहले आवेदन करने की तिथि जो थी पंद्रह अक्टूबर थी। इसका सूचना अपलोड कर दिया गया है। आर्थिक रूप से कमज़ोर होनहार बच्चे छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यानी पैसा छात्रवृत्ति आपको दिया जा रहा है तो गरीबों के लिए ही है ये योजना। ऐसे जो अमीर हैं उनको ये नहीं भरना चाहिए, जितना खर्चा नहीं आ, मिलेगा नहीं उससे ज़्यादा परेशानी है। और क्यों आप हक मारेंगे किसी का, गरीब को ही लेना चाहिए। लेकिन आज के समय में सभी गरीब मान अपने को मानते हैं। यह आवेदन metric उत्तीर्ण अथवा इसके समकक्ष के छात्र छात्राएँ उच्चतर शिक्षा प्राप्त करने के लिए करेंगे। ये metric के बाद सभी लोग भरेंगे। इस योजना के तहत न्यूनतम दो हज़ार एवं अधिकतम नब्बे हज़ार तक की छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। कहा लोग पूछते भी हैं कि सर फॉर्म इतना भर रहा है, परेशानी हो रहा है, कितना पैसा मिलेगा? तो हम लोग बता नहीं पाते हैं क्योंकि हम लोग खुद ही नहीं जानते कितना पैसा दे, देगा सरकार। लेकिन ये थोड़ा सा जो आउट हुआ है यहाँ पर डाटा, वो है कि मिनिमम दो हज़ार रुपये और अधिकतम नब्बे हज़ार तक छात्रवृत्ति दी जाएगी। अब ये है कि ये छात्रवृत्ति कैसे दी जाएगी, कितना दी जाएगी। दो हज़ार जैसे बोला गया तो क्या दो हज़ार साल में दी जाएगी कि पूरा कोर्स का दो हज़ार दिया जाएगा कि दो हज़ार रुपया पर मंथ मंथ दिया जाएगा, ये नहीं कह सकते हैं। ये हमारे बस की बात नहीं है। ये जो सरकार के अंग हैं वो बता सकते हैं, या नहीं तो जब मिलेगा तभी जानकारी हो पाएगी। तो दो हज़ार रुपया अगर पर मंथ मिलता है, जैसे NSP में एमए वाले को मिलता है, तो फिर बड़ा अमाउंट हो जाता है ये। तो नब्बे हज़ार तक कुछ कोर्सेस ऐसे हैं जो महंगा कोर्स होता है, उसमें ज़्यादा अमाउंट का पैसा भी मिल सकता है। अब ये दो हज़ार साल का भी हो सकता है, क्योंकि जो भी फॉर्म भरा रहा है एक शैक्षणिक सत्र के लिए भरा रहा है, एक सेशन के लिए, यानी कि एक साल का कह सकते हैं। एक साल के लिए फॉर्म भरा रहा है तो हो सकता है कि पूरा साल का पैसा एक बार दिया जाए या महीने महीने उसको बांट कर के दिया जाए। तो ये क्लियर अभी नहीं हो पाएगा। सत्र उन्नीस बीस, बीस इक्कीस और इक्कीस बाईस, तीन सत्र के विद्यार्थी इस फॉर्म को अभी भर रहे हैं और यही एलिजिबल हैं। इसको भरने के लिए आवेदन करेंगे। प्रवेश प्रवेशिकोत्तर कक्षा में अध्ययनरत अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के प्रतिभावान छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति प्रदान करने के लिए राज्य स्कीम स्थापना एवं प्रतिबद्ध व्यय एवं केंद्र प्रायोजित, इसमें अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के छात्र छात्रा जिसकी पारिवारिक आय ढाई लाख से ज़्यादा नहीं है, उन्हें ये लाभ मिलेगा। यानी कि इस योजना को फॉर्म भरने के लिए वो एलिजिबल है मेधावी छात्र, यानी जिसका एडमिशन हुआ है वो मेधावी माने जाएंगे और ढाई लाख से उनका इनकम कम होने चाहिए। अभी तक पाँच लाख चौबीस हज़ार छः सौ तेईस ऑनलाइन आवेदन आ चुके हैं। तो ये डाटा है कि कितने लोगों ने फॉर्म भर दिया है, अलग अलग कैटेगरी के छात्र इसको भरे हैं। छात्राएँ, छात्र छात्राएँ जो इंटर है, स्नातक है, स्नातकोत्तर है, बीएड है, आईटीआई है, डिप्लोमा वाले हैं, पॉलिटेक्निक वाले हैं या अन्य कोई पाठ्यक्रम वो पढ़ रहे हैं, Bihar में पढ़ रहे हैं या बाहर भी पढ़ रहे हैं, लेकिन Bihar के विद्यार्थी हैं, उनका जाति आवासीय आय सब Bihar का है, तो वो फॉर्म इसको भर रहे हैं। उनको छात्रवृत्ति मिलने से काफ़ी राहत मिलेगी, क्योंकि जो खर्चा हुआ है, उन्होंने फॉर्म भरने में जो खर्च किया है या एडमिशन लेने में जो खर्चा हुआ है, वो सारे पैसे उनको मिल जाएंगे। तो इसलिए चिंता, पैसे से संबंधित जो चिंता है वो ख़त्म हो जाएगी, तो बच्चे पढ़ाई पर ध्यान देंगे, ये सरकार की उम्मीद है। अब है कि पंद्रह दिनों के भीतर संस्थान करेगा आवेदन का सत्यापन। ऐसे सत्यापन का डेट भी कर दिया गया जो कि पंद्रह दिन के भीतर कर देना है, तो जल्दी ही पैसा मिलने की उम्मीद है। आवेदक द्वारा portal पर ऑनलाइन किए गए आवेदन की सूचना portal के माध्यम से संबंधित संस्थान को नोडल, जो संस्थान के हर हर कॉलेज के इंस्टीट्यूट के एक नोडल पदाधिकारी होते हैं, तो उनको सूचना ये दी जाएगी। लॉगिन करके वो देखेंगे। संस्थान के नोडल पदाधिकारी का यह दायित्व होगा कि पंद्रह दिनों के अंदर उनके संस्थान से संबंधित सभी पंजीकृत आवेदनों का सत्यापन कर ले। उनका सत्यापन कॉलेज करेंगे और ताकि आवेदन में त्रुटि रहने पर इससे संबंधित सूचना ससमय आवेदक को दी जा सके और कोई गलतियां हुई है तो वो ठीक कराने के लिए मौका भी देगा, तो सुधार कर सकेगा वो। छात्रवृत्ति प्रदान करने के लिए एक कमेटी बनाई जाएगी जिसमें उप विकास आयुक्त, जिला में होता है सब, उप विकास आयुक्त अध्यक्ष होंगे, जिला शिक्षा पदाधिकारी जो होते हैं D W O, D P O, ये सब सदस्य होंगे। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति या बी सी से एक एक श्रेणी से प्रतिनिधि होंगे, यानी कि किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं है, इसका ध्यान रखा गया है। यह छात्रवृत्ति योजना Bihar राज्य के अस्थायी निवासी जो होंगे, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए संचालित है। आवेदक को Bihar राज्य के अस्थायी निवासी होना चाहिए और आवेदक की जाति राज्य सरकार द्वारा निर्गत पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल होना चाहिए, यानी कि Bihar सरकार का जाति आवासीय होना चाहिए, आय होना चाहिए।
प्रवेशकोत्तर छात्रवृत्ति के लिए भारत सरकार द्वारा आवेदक के माता पिता या अभिभावक के वित्तीय वर्ष उन्नीस बीस, बीस इक्कीस के लिए सभी स्रोतों से अधिकतम कुल दो लाख पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा आय नहीं होने चाहिए। यानी ये कहिए कि जिनके घर में टीचर है या कोई नौकरी में है और नौकरी में है और साल सालाना इनकम उनका ढाई लाख से ज़्यादा है तो उनको ये फॉर्म नहीं भरना चाहिए, क्योंकि अगर वो फॉर्म भरते हैं तो रिजेक्ट हो सकता है। लेकिन इनकम आपका जो है वो सही बनेगा तब तो ये पकड़ में आएगा कि कितना इनकम है। तो इनकम सर्टिफिकेट जो आपका है वो ढाई लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, यही मान्य होता है, यही देखा जाता है। प्रवेशिकोत्तर छात्रवृत्ति योजना के अंतर्गत metric प्रवेशिका परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद उच्चतर कक्षाओं में अध्ययनरत छात्र छात्रा ही छात्रवृत्ति के लिए आवेदन कर सकते हैं। यानी metric पास होने के बाद जो आगे की पढ़ाई कर रहे हैं और एडमिशन ले लिए हैं उन्हीं को ये मिलेगा। आर्थिक रूप से कमज़ोर मगर मेधावी छात्र छात्राओं को इस छात्रवृत्ति से काफ़ी राहत मिलती है, उनकी पढ़ाई बाधित नहीं हो पाती है। यही है Post metric का। अभी यहाँ पर चर्चा हुआ था कि पाँच लाख आवेदन आ चुके हैं। यहाँ वही है कि पाँच लाख छात्रों का रजिस्ट्रेशन हुआ है, सबका आवेदन फाइनलाइज नहीं हुआ है। कई इसमें स्टेप है, हमने पहले Video में बताया है कि रजिस्ट्रेशन करने के बाद डॉक्यूमेंट अपलोड होता है, फिर फाइनलाइज होता है, फाइनल करने के बाद ही उसका कंप्लीट माना जाता है। यहाँ पर वही है कि लगभग तीन लाख छात्र आवेदन करवा चुके हैं, जिसमें सबसे अधिक छात्र metric प्लस टू के छात्र हैं, यानी इंटर वाला ज़्यादा छात्र हैं, जिनकी पढ़ाई के लिए सरकार की तरफ से लगभग दो लाख चालीस हज़ार चालीस दो पॉइंट चालीस अरब यानी टू पॉइंट फोर जीरो अरब रुपये खर्च किए जाएंगे। हालांकि अभी रजिस्ट्रेशन में अठारह दिन बाकी है, ऐसे में संख्या छात्रों की और बढ़ सकती है। इकतीस अक्टूबर के बाद छात्रों के आवेदनों की जांच होगी। जनवरी तक छात्रों के खाते में पैसे ट्रांसफ़र होने का अनुमान है। पैसा कब तक आएगा तो यहाँ पर पता चल रहा है कि ये अगले साल जनवरी तक आने की उम्मीद है। हालांकि सर्वर में होने वाली दिक्कत से छात्रों का आवेदन में परेशानी हो रही है, जिसको देखते हुए आवेदन की तिथि आगे बढ़ने की संभावना है, यानी इकतीस से भी आगे डेट बढ़ाया जा सकता है, ध्यान रखिएगा। आवेदन करने वालों में सबसे अधिक पचासी पचास छात्र औरंगाबाद के हैं, अलग अलग जिला का कहा गया है, और सबसे कम आठ सौ छात्र सुपौल से हैं। पटना में लगभग चौंतीस सौ छात्रों ने आवेदन किया है। इसी तरह सबसे अधिक आवेदन करने वाले छात्रों में ईबीसी हैं और एक लाख बीस हज़ार जो है छात्रों ने ईबीसी छात्रों ने scholarship के लिए आवेदन किया है। अब है कि five point one point eight lakh छात्रों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है। अड़तीस जिलों में उनासी इक्यासी इकहत्तर संस्थानों में लगभग इतना छात्र रजिस्टर्ड हैं, जिसमें टेन प्लस टू के उनचास पंद्रह संस्थान में लगभग तीन लाख छात्रों ने रजिस्ट्रेशन करवाया है। अभी इसके साथ ही बारह सौ छियासठ I T I polytechnic diploma करने वाले सत्तर हज़ार छात्र छात्राओं का रजिस्ट्रेशन बाकी है।
रजिस्ट्रेशन सबका हो गया है तो सभी विद्यार्थी इसमें आएंगे, ऐसा माना गया है कि सबको ये फॉर्म भरने का मौका मिलना चाहिए। सत्रह सौ इक्यानवे पीजी और यूजी संस्थानों के लगभग 1.4 लाख छात्रों का रजिस्ट्रेशन है, जिसमें सबसे अधिक बच्चे ईबीसी के ही हैं। आवेदन छात्रों के फॉर्म को वेरिफिकेशन के बाद दो से पंद्रह हज़ार रुपये की scholarship दी जाती है। जो फॉर्म भर हो जाएगा कंप्लीट इसका दो हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये दी जाएंगे, यहाँ पर ऐसा कहा जा रहा है। Ten plus two I A I S C छात्रों को दो हज़ार रुपये, स्नातक को पाँच हज़ार रुपये, पीजी को पाँच हज़ार, आईटीआई के लिए पाँच हज़ार, इंजीनियरिंग, मेडिकल, विधि व तकनीकी कोर्स अगर कोई कर रहे हैं तो उनको पंद्रह हज़ार रुपये दिए जाते हैं। यानी दो हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये की राशि यहाँ पर स्पष्ट किया जा रहा है। और नब्बे हज़ार तक वाली जो राशि थी पता नहीं किस कोर्स के लिए और दिया जाता होगा। बख्तियारपुर के रहने वाले डॉली कुमारी के परिवार की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है। ऐसे में metric पास होने के बाद पढ़ाई में परेशानी हो रही थी, लेकिन सरकार की ओर से मिले Chhatrabriti से वे आगे की पढ़ाई कर रही है। ग्रेजुएशन में एडमिशन के बाद उन्होंने Chhatrabriti के लिए आवेदन किया है। ये तो एक उदाहरण है, कई सभी लोग ऐसे हैं लगभग। गरीब छात्रों की पढ़ाई बाधित न हो इसलिए सरकार की तरफ से Chhatrabriti दी जा रही है। इकतीस अक्टूबर तक छात्र ऑनलाइन कर सकते हैं। इस दौरान यदि आवेदन में कोई दिक्कत हो रही हो तो संबंधित अधिकारियों के द्वारा उसे तत्काल दूर किया जाएगा। ये मंत्री संतोष कुमार सुमन के द्वारा कहा गया है। यानी कि दो हज़ार मिलना तो कन्फर्म है और बीए वाले के लिए पाँच हज़ार मिलेंगे, ये यहाँ पर स्पष्ट हो गया है। ये खबर दूसरा है, इंटर पास के खाते में रुपये जल्द आएंगे, तो ये उनके लिए है जो लड़कियां हैं और इंटर पास हुई है। राज्य में इंटरमीडिएट पास अविवाहित लड़कियों के लिए अच्छी खबर है। वो आगे जो pms और nsp की बात कर रहे थे वो एडमिशन लेकर के आगे पढ़ने के लिए है, लेकिन ये पास होने के लिए, दोनों का अलग अलग महत्व है। तो सरकार मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के तहत चार लाख बारह हज़ार चार सौ उनहत्तर इंटर उत्तीर्ण अविवाहित लड़कियों को बढ़ी हुई प्रोत्साहन राशि दिया जाएगा पच्चीस पच्चीस हज़ार करके। यह राशि डीबीटी के माध्यम से उपलब्ध होगी। इसके लिए शिक्षा विभाग ने 400 करोड़ रुपए सभी जिलों को जारी किया है। इसी तरह सरकार द्वारा मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के तहत एक लाख चौबीस हज़ार स्नातक पास लड़कियों को प्रोत्साहन राशि, ये तो इंटर पास लड़कियों को मिलेगा जो अविवाहित हैं, पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये, यानी लड़के को नहीं मिलेगा। और स्नातक पास जो लड़की हैं उनको पच्चीस के बदले पचास हज़ार मिलेगा।
शिक्षा विभाग के मुताबिक पिछले वर्ष तीन लाख अट्ठाईस हज़ार चार सौ इकतीस इंटर पास अविवाहित लड़कियों के आवेदन हुए थे। जहाँ जहाँ यूनिवर्सिटी में रिजल्ट आ गया था स्नातक वाला, सबने फॉर्म भरा था। कुछ हमारे यूनिवर्सिटी में भी लोगों ने भर लिया है। कुछ लड़के का जो पेंडिंग रिजल्ट हो गया था, इस कारण से उनका ये फॉर्म नहीं भराया जा सका। लेकिन हो सकता है कि अभी चूँकि ये कन्या उत्थान योजना वाला जो स्नातक पास के लिए है, इसके लिए लिंक काम नहीं कर रहा है, लेकिन हो सकता है भविष्य में ये काम करने लगेगा तो जिनका छुटा हुआ है वो भी फॉर्म भर पाएंगे। तो बीए पास जो पचास हज़ार मिलना है, बीए पास वाले को, लड़कियों को, महिलाओं को, वो अभी जिनका अप्लाई हो गया है उनको पचास हज़ार रुपये मिलेंगे, लेकिन जिनका अप्लाई नहीं हुआ है उनको थोड़ा उम्मीद कम है। जब फिर से लिंक ओपन रीओपन होगा तो फिर आपको ऑनलाइन करना होगा, फिर आपको मिलेगा, तो उनको थोड़ा लेट होगा। तो इंटर पास अविवाहित लड़कियों के आवेदन प्राप्त हुए हैं, जिन्हें दस हज़ार दस हज़ार रुपये, पहले दस हज़ार रुपये का था भुगतान किया गया था। इस बार नीतीश कुमार की घोषणा और मंत्रिपरिषद की मंजूरी के बाद इंटर पास अविवाहित गर्ल्स को पच्चीस हज़ार रुपये दिया जा रहा है। आगे सूचना ये है कि इंटर में जो इक्कीस तेईस सेशन में अभी एडमिशन हो रहा है, तो लिस्ट से तो तीन लिस्ट में हो गया एडमिशन, फिर भी कई कई जगह सीट खाली रह गया, तो स्पॉट एडमिशन हुआ। स्पॉट एडमिशन में भी एडमिशन कराने के बाद कुछ जगह सीट खाली रह गया है। तो इसके लिए सत्रह दस दो हज़ार इक्कीस के बाद स्पॉट के लिए दूसरा मौका दिया जा सकता है, संभावना ऐसी है। और दूसरा जैसे मौका देगा तो जिनका अभी तक नाम नहीं लिखाया जा सका है, एडमिशन नहीं हुआ है, वो एक बार चेक कर लीजिएगा कि किस कॉलेज में अब सीट बचा है, कितना सीट बचा है। स्पॉट के लिए आप फिर वहाँ अप्लाई कर सकते हैं, आपको दोबारा मौका मिल सकता है। इसी तरह है कि बीए में एडमिशन के लिए बीकेएसयू में कोटा से एडमिशन चल रहा है, कई जगह कोटा का लिस्ट बन चुका है, लेकिन यूनिवर्सिटी चूँकि अभी 19 तक बंद है, 20 को कॉलेज खुलेगा, यूनिवर्सिटी खुलेगा, तो उस कोटा के तहत जिसका सिलेक्शन हो गया, एडमिशन नहीं ले पाए हैं, उनका उनको निराश नहीं होना है। और जो कोटा अभी तक जमा नहीं किए हैं वो उन सबको भी मौका 21 तक दिया जाएगा, जिस कॉलेज में अभी तक लिस्ट नहीं बना है वहाँ पर। तो ये चीज़ जो है आपको कोटा कौन अप्लाई करेंगे, तो वही अप्लाई करेंगे जो कोटा में कोटा क्लेम किया था शुरू में, और उस क्लेम के अनुसार उनको जो सर्टिफिकेट शो करना है वहाँ पे वो सर्टिफिकेट जमा भी करना है। दोनों शर्त को जो पूरा करता है वही एडमिशन ले सकते हैं। ये दाखिला करने के 21 अक्टूबर तक डेट बढ़ा दिया गया है। ये इसीलिए है क्योंकि जो कोटा से संबंधित बात है वो अभी बाकी रह गया है। इसमें quota system NCC, sports, fine arts, cultural donor, ex army, ward quota, इस सब के तहत एडमिशन लिया गया है।
पांचवा लिस्ट के बाद छठा लिस्ट भी आ गया है और अब हो सकता है कि पचहत्तर परसेंट लगभग सीट भर चुका है छठा लिस्ट तक में, और छठा लिस्ट लगभग इक्कीस बाईस तक चलेगा। इसके बाद जिन छात्रों का अभी तक एडमिशन नहीं हो पाया है उनको एडिट करने का मौका दिया जाएगा। हो सकता है कि आगे भविष्य में उनको सब्जेक्ट चेंज करने का या फिर जो है कोर्स में या कॉलेज में कुछ चेंजेस करना हो, ऑप्शन बदलना हो, तो उनको भी ये मौका मिलेगा। दूसरा खबर है कि metric व इंटर का डमिट एडमिट कार्ड डाउनलोड किया गया है या जारी किया गया है। आपके मोबाइल पर ईमेल आईडी पर अगर लिंक आया हो तो लोड करके चेक कर लीजिए, और अगर चेक करके देखते हैं उसको स्पेलिंग वगैरह सब कुछ सही है तो निश्चिंत रहिए। लेकिन अगर कोई गलती है, जैसे स्पेलिंग में गलती हो या नाम में गलती हो या डेट ऑफ बर्थ गलती हो, तो आप फिर अपने कॉलेज इंस्टीट्यूट में जा कर के सही करा लीजिएगा, उस त्रुटि को दूर करा लीजिएगा, ताकि फाइनल एडमिट कार्ड जो आए उसमें कोई गलती ना हो। अभी के लिए सूचना इतना ही है। आप सबने इतना देर तक हमारे पास टाइम दिया, कुछ सुना, इसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर नेक्स्ट Video में कुछ और जानकारी के साथ। धन्यवाद।